दोस्तों कई बार होता है कि आप Android में कोई भी लिंक क्लिक करते हैं और वो उसके डिफॉल्ट ब्राउजर में खोलता है जैसे कि मेरे पास अभी Redmi Note 7 Pro है तो इसमें मैं कोई भी लिंक ओपन करता हूं वो बाई डिफॉल्ट MI के ब्राउजर में ओपन होता है और MI का ब्राउजर परसनली मुझे अच्छा नहीं लगता है तो इसको मैं चेंड करना चाता हूं Chrome में तो आई आज इस वीडियो में देख लेते हैं कि Android में कैसे जो है वो ब्राउजर को चेंड करके किसी दूसरे ब्राउजर को डिफॉल्ट ब्राउजर बनाते हैं सबसे पहले देखिए आप आपको एक्जामपल के तौर पर मैं बता देता हूं यहां पे मेरे पस कोई link है मैं इस पर क्लिक करता हूं तो यह डिफॉल्ट जो है वो एमाई के ब्राउजर में ओपन होता है और मिका ब्राउजर जो है वह एसे पहलतू में एडवरटाइसमेंट दिखाता रहता है जो कि मुझे जाना पड़ेगा setting में अलग-अलग phone में अलग-अलग function हो सकते हैं मैं setting में गया हूँ और यहाँ पे मैं गया हूँ apps के अंदर यहाँ पे आपके पास हो सकता है कि install apps या फिर system app कुछ भी इस तरह की wording हो सकती है लेकिन scenario जो है वो लगभग लगभग एक जैसा ही है apps में गया मैं और यहाँ पे आपको जाना है system app setting के अंदर यहाँ पे आपको search करना है वो browser जिसको आप chain करना चाते हैं तो यह रहा मेरा MI का browser सबसे नीचे इस पे मैंने click कर दिया यहाँ पे देखिए दूसरे नंबर पे set as default browser वो मुझे करना है uncheck uncheck करते time यह मुझे फिर बोल रहा है कि MI का browser बहुत अच्छा है convenient है और जो browsing है वो fast होती है लेकिन मुझे नहीं चाहिए मैं switch करता हूँ switch करने के बाद यहाँ पे option रहेगा clear defaults यानि कि जो defaults यह बना हुआ है उसको clear करना पड़ेगा तो इसको clear कर दीजिए यह clear हो चुका है अब चलिए उसी link को फिर से click करते हैं मैंने click किया तो देखिए यहाँ पे एक option आया जो की open with है यहाँ पे open with में आपको यहने कि chrome का browser choose कर लेना है लेकिन ध्यान रहे जब आपने chrome का browser choose करना है तो आपको करना है remember my choice यानि कि next time जब भी आप कोई link क्लिक करें तो उसको याद रहे कि आपका जो browser है वो chrome है तो मैंने यहाँ पे इसको remember my choice कर दिया आप मुझे chrome के थरूँ open करना है तो वो ही link जो है वो मेरा chrome से open हो गया है एक बार फिर से try कर लेते हैं देखिए मैंने click किया direct जो है वो link chrome में open हो गया तो यही scenario है default browser बनाने का और I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को like ज़रूर करिए अगर आप मेरे channel पर नए है तो channel को subscribe भी कर लिजेगा thank you